ड्रग चैट्स में, ड्रग इस्तेमाल करने में, ड्रग कंज्यूम करने में, ड्रग लेने की आदी होने में सारा का नाम आने के बाद सारा ने पहली बार बयान दिया है। जी हाँ, बॉलीवुड का कच्चा चिट्ठा खुल चुका है। लगातार एक के बाद एक के बाद एक नाम आते जा रहे हैं, एक के ज़रिए दूसरा, दूसरे के ज़रिए तीसरा, तीसरे के ज़रिए चौथा, पूरे बॉलीवुड का कार्टल खुल गया। अब कुछ मेल लिस्ट भी आ गई है सामने। सारा अली खान, दीपिका और श्रद्धा कल जाने वाली हैं, लेकिन सारा खान जो टेलीविज़न एक्ट्रेस है, सारा खान और अंगद हसीजा, इनका नाम भी अबिगेल पांडे ने लिया, ऐसी खबर आई। अब सारा खान शॉक्ड रह गई हैं, उनको पता ही नहीं कि वो ड्रग कंज्यूम करती हैं। बकौल उनके, उनका कहना है, उनका जो रिएक्शन, उन्होंने एक इंटरव्यू दिया, उन्होंने कहा मुझे पता नहीं कब और कैसे मेरा नाम घसीटा गया, मे बी शायद मैं सब पार्टीज़ में देखी जाती हूँ, मुझे पार्टीज़ करना पसंद है, इसलिए मेरा नाम घसीट लिया गया, लेकिन पार्टी करने का मतलब ये नहीं है कि आप ड्रग्स लेते हो। ऑनेस्टली मुझे कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, आ, ये क्यों हुआ, कैसे हुआ, आ, मैं कैसे क्या बताऊँ। वो कहती हैं कि I would like to request you all media house not to run false news, please show what is true and don't drag just anyone's name. वो कहती है मुझे पता नहीं मेरा नाम कैसे आया है, क्योंकि मैंने कभी ड्रग कंज्यूम ही नहीं किया। हाँ, पार्टी करना मुझे पसंद है, मैं पार्टीज़ में जाती हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि आप मुझे ड्रग ही बना दें। आ, सारा खान टेलीविज़न में काम करती हैं और बीच में वो गायब रही काफ़ी दिन। उनकी अल्कोहल की आदत को लेकर के काफ़ी बार उनकी बातें की गई। मैंने बीच में उनके साथ लाइव भी किया था, तब उन्होंने बताया कि कैसे वो अब एक नॉर्मल लाइफ बता रही हैं, उन्होंने अपनी लाइफ को पूरी तरह से चेंज कर लिया है और तमाम बातें। सारा के साथ साथ अंगद हसीजा, एक बड़े एक्टर, उनका भी नाम ड्रैग किया गया था। अंगद हसीजा और सारा विदाई में साथ में थे, I guess वही अंगद हसीजा है। दोनों विदाई सीरियल में, विदाई बहुत पॉपुलर सीरियल था, आ, सारा अली खान का आ, सबसे बड़ा हिट शो। अंगद हसीजा चंडीगढ़ में है और वो भी शॉक्ड हैं कि अरे कैसे ऐसा हुआ, ये गलत खबर है, मुझे कुछ भी आ, मेरा इससे कुछ लेना देना नहीं है, मेरा नाम बिना मतलब के लिए घसीटा जा रहा है। यानी इसी रॉ में कुछ लोग सूत्रों के बहाने से ऐसी खबरें भी फ्लोट कर दे रहे हैं मार्केट में। अगर खबर किसी एक बड़े पोर्टल पर आ गई तो वो खबर फॉलो हो जाती है, बहुत सारे लोगों तक पहुंचती है। ऐसे में ये दोनों ये कहना चाहते हैं कि इनका ड्रग से लेना देना नहीं है, इनका नाम अननेसेसरीली घसीटा जा रहा है। आप क्या सोचते हैं इस बारे में ज़रूर बताएं। बने रहे मेरे साथ, लगातार खबरों का सिलसिला जारी है।